Star Plus के popular show का सौटी जिन्दगी के टू के fans के लिए टेली मेनिया एक लेटेस अपडेट ले क्या है जी हाँ, हारी में एक खबर आई थी कि शो में अनुराग बास्टू का किरदार निभाने वाले पाथ संथान शो को छोड़ रहे हैं शो के fans इस खबर से पहले ही निराज थे कि अब उर्ती उर्ती खबरे आ रही हैं कि शो की lead actress यानि कि हमारी प्रेड ना Erika Fernandez भी शोड़ने की तयारी में है एक report के अनुसार Erika Fernandez पिछले कुछ समय से घर से ही वीडियो कॉल के जरीए शूटिंग कर रही थी हाली में उन्हें सेट पर जाकर शूटिंग करना शुरू किया जिसकी वैसे उनके parents के साथ वो घर में अब नहीं रह रही है Erika के पापा को चार बर heart attack आ चुका है वहीं उनकी मम्मी को पहले टीबी हो चुका है ट्यूबर क्लॉसिस और Erika इसलिए कोई risk लेना नहीं चाहती बात करें पाप संधान की तो पाप ने शो को छोड़ने का फैसला इसली लिया है क्योंकि को अपनी सेहत और बागी प्रोजेक्स पर focus करना चाहते है एक रिपोर्ट अनुसार उन्होंने अपने डिस्रेम के बारे में शो के प्रडूसर एक तक अपूर को बता दिया है एक तक अपूर बहुत ही कोशिश करी है कि पार्थ अपना फैसला बदल ले और खबर लेकिन उर्ती उर्ती ये आ रही है कि प्रोडक्शन हाउस है अनुराग के किर्दार के लिए नए आक्टर की तलाश करना भी शुरू कर दिया है हम आपको बता दें कि इंपॉर्टन अनॉंसमेंट कि चैनल ने या आक्टर ने कोई अनॉंसमेंट जो ओफिशन अनॉंसमेंट होती है वो नहीं किया है उर्ति-उर्ति खबर ये आ रही है कि दिव्यांका ट्रिपार्टी जो है पॉपुलर टीवी आक्टर जिव्यांका ट्रिपार्टी जो यह मौबते में इशिता भल्ला का किर्दार निवा चुई है वो एरिका फनानिंस को रिपलेज करेंगी कसौटी जिंड़ेगी 2 में अगर दिव्यांका ट्रिपार्टी सच में कसौटी जिंड़ेगी 2 में आ जाती तो फैंस के लिए तो यह बल्ले-बल्ले हो जाता अगर आप सोच रहे हैं ऐसा क्यों तो हम आपको बता दे तो क्या सच में दिव्यांका ट्रिपार्टी कसौटी जिंड़ेगी 2 में आ रही है दिव्यांका ने शोशल मीडिया का सहारा लेते हुए इन खबरों पर विराम लगा दिया है जी हां उनका कहना है कि वह शो का हिस्सा नहीं होने वाली है इन्सेग्राम पर पोस्ट शेर करते हुए दिव्यांका लिखती है कि ये सभी रूमर्स हैं कि मैं कसौटी जिंदगी 2 की प्रेड़ना वन रही हूँ जो लोग परवा करते हैं उनके लिए एक खबर है हम आपको बता दें इससे पहले खबर यहीं भी थी कि कसौटी जिंदगी 2 में जो अनुपम है यानि कि साहिल आनन वो भी शो को छोड़ सकते हैं अगर आपने अभी तक तेली मेना को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब बटन को हिट करिए